दोस्तों, ये तो आप सभी जानते हैं कि bollywood इस समय एक बुरे दौर से गुजर रहा है और bollywood की कोई भी फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रही है और bollywood की सारी सारी फिल्में सुपर फ्लॉप डिजास्टर हो रही हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में आपको bollywood की आने वाली 10 ऐसी फिल्मों के बारे में बताने वाला हूं जो बहुत ही खतरनाक और तगड़ी एक्शन फिल्में होने वाली हैं, जो bollywood की हिस्ट्री को बदल कर रख देंगी। तो दोस्तों, आप भी जानना चाहते हैं ये फिल्में कौन कौन सी हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। Number 10 ganpath part 1। जी हाँ दोस्तों, ganpath part 1 एक एक्शन स्पोर्ट ड्रामा फिल्म है जिसमें हमें टाइगर श्रॉफ और कीर्ति सेनन लीडिंग स्टार कास्ट में नजर आने वाली हैं। दोस्तों, इसे डायरेक्शन दिया है विकास बल ने, जो इससे पहले क्वीन, चिल्लर पार्टी, शानदार और सुपर 30 जैसी सुपर हिट फिल्में बना चुके हैं। और इसे प्रोड्यूस किया जैकी भगनानी और बासु भगनानी ने और इसे पूजा एंटरटेनमेंट के बैनर तले बनाया गया है। ganpath part 1 tiger shroff की कैरियर की one of the best film होने वाली है, जिसकी कहानी फ्यूचर में सेट होगी, जिसमें हमें टाइगर श्रॉफ और कीर्ति सेनन काफी तगड़े लेवल पर एक्शन करते हुए दिखाई देने वाले हैं। अगर इसकी रिलीज डेट की बात करें तो इसे 23 दिसंबर 2022 को सिनेमा घरों में बड़े पर्दे पर उतारा जाएगा। Number 9 animal. जी हाँ दोस्तों, एनिमल एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जिसमें हमें रणबीर कपूर, बॉबी देओल, अनिल कपूर और परिणीति चोपड़ा लीडिंग स्टार कास्ट में नजर आने वाली हैं। दोस्तों, इसके डायरेक्टर और राइटर हैं संदीप रेड्डी बांगा, जो इससे पहले अर्जुन रेड्डी और कबीर सिंह जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्मों को डायरेक्शन दे चुके हैं। और इसे प्रोड्यूस किया है भूषण कुमार ने और इसको टी सीरीज के बैनर तले बनाया जा रहा है। एनिमल bollywood की आने वाली एक मच अवेटेड फिल्म है जिसमें हमें रणबीर कपूर डबल रोल में नजर आने वाले हैं। इसे 11 अगस्त 2023 को सिनेमा घरों में बड़े पर्दे पर उतारा जाएगा। नंबर 8 विक्रम वेधा। जी हाँ दोस्तों, विक्रम वेधा एक एक्शन क्राइम ड्रामा फिल्म है जिसमें हमें हैंडसम हंक ऋतिक रोशन, सैफ अली खान और Radhika Apte leading star cast में नजर आने वाली हैं। दोस्तों, इसके डायरेक्टर और राइटर हैं पुष्कर और गायत्री, जो ओरिजिनल फिल्म को डायरेक्शन दे चुके हैं। दोस्तों, ये फिल्म bollywood की one of the best film होने वाली है क्योंकि इसमें हमें ओरिजिनल विक्रम वेधा से भी खतरनाक एक्शन देखने को मिलेगा और ऋतिक रोशन इस फिल्म को एक अलग ही लेवल पर ले जाने वाले हैं। इसे 175 करोड़ के भारी भरकम बजट पर बनाया गया है, जिसे 30 सितंबर 2022 को सिनेमा घरों में बड़े पर्दे पर उतारा जाएगा। नंबर 7 शमशेरा। जी हाँ दोस्तों, शमशेरा एक एक्शन क्राइम ड्रामा फिल्म है जिसमें हमें रणबीर कपूर, संजय दत्त और वाणी कपूर लीडिंग स्टार कास्ट में नजर आने वाली हैं। दोस्तों, इसके डायरेक्टर हैं करण मल्होत्रा और इसके प्रोड्यूसर और राइटर हैं आदित्य चोपड़ा और इसे यशराज फिल्म के बैनर तले बनाया गया है। शमशेरा फिल्म bollywood की एक खतरनाक एक्शन क्राइम ड्रामा फिल्म है जिसे 150 करोड़ के बजट पर बनाया गया है, जिसकी कहानी डकैतों पर आधारित होने वाली है। अगर इसकी रिलीज डेट की बात करें तो इसे 22 जुलाई 2022 को सिनेमा घरों में बड़े पर्दे पर उतारा जाएगा। नंबर 6 लाल सिंह चड्ढा। जी हाँ दोस्तों, लाल सिंह चड्ढा एक कॉमेडी ड्रामा फिल्म है जिसमें हमें आमिर खान और करीना कपूर लीडिंग स्टार कास्ट में नजर आने वाली हैं। दोस्तों, इसे डायरेक्शन दिया है एडवर्ड चंदन ने और इसे प्रोड्यूस किया है आमिर खान ने और इसे आमिर खान प्रोडक्शन हाउस के बैनर तले बनाया गया है। लाल सिंह चड्ढा bollywood की एक बेहतरीन फिल्म होने वाली है जिसे बनाने में 3 से 4 साल का वक्त लग चुका है और आमिर खान ने इस फिल्म पर काफी ज्यादा मेहनत की है। लाल सिंह चड्ढा फिल्म को 11 अगस्त को सिनेमा घरों में बड़े पर्दे पर रिलीज किया जाएगा। नंबर फाइव, फाइटर। जी हाँ दोस्तों, फाइटर बॉलीवुड की एक मोस्ट अवेटेड फिल्म है, जिसमें हमें हैंडसम अंक ऋतिक रोशन, दीपिका पादुकोण और Anil Kapoor leading star cast में नजर आने वाले हैं। फाइटर एक बहुत ही तगड़ी एक्शन फिल्म है, जिसके डायरेक्टर और राइटर हैं सिद्धार्थ आनंद, जो इससे पहले बैंग बैंग और वॉर जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्मों को डायरेक्शन दे चुके हैं। दोस्तों, फाइटर बॉलीवुड की एक तगड़ी एक्शन फिल्म है, जिसमें हमें ऋतिक रोशन काफी खतरनाक लेवल पर एक्शन करते हुए दिखाई देने वाले हैं और इसे 200 से 250 करोड़ के बजट पर बनाया जा रहा है। इसे 28 सितंबर 2023 को सिनेमा घरों में रिलीज किया जाएगा। नंबर फोर, brahmastra. जी हाँ दोस्तों, brahmastra एक एक्शन एडवेंचर फैंटेसी फिल्म है, जिसमें हमें शिव के कैरेक्टर में Ranbir Kapoor, ईशा कैरेक्टर में आलिया भट्ट और गुरु अरविंद के कैरेक्टर में अमिताभ बच्चन नजर आने वाले हैं। दोस्तों, इसके डायरेक्टर और राइटर है अयान मुखर्जी और इसे प्रोड्यूस किया है करण जौहर ने और इसे धर्मा प्रोडक्शन के बैनर तले बनाया गया है। brahmastra bollywood की one of the best film होने वाली है, जिसे 300 करोड़ के बजट पर बनाया गया है, जिसे पैन इंडिया लेवल पर हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नड़ पांच भाषाओं में 9 सितंबर 2022 को सिनेमा घरों में बड़े पर्दे पर उतारा जाएगा। तो दोस्तों, आप लोग इस फिल्म को लेकर कितना ज्यादा एक्साइटेड हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखो। नंबर थ्री, tiger 3। जी हाँ दोस्तों, tiger 3 bollywood की एक मच अवेटेड एक्शन फिल्म है, जिसमें हमें सलमान खान, कैटरीना कैफ और इमरान हाशमी लीडिंग स्टार कास्ट में नजर आने वाले हैं। इसमें हमें ShahrukhKhan का कैमियो भी देखने को मिलेगा। दोस्तों, इसे डायरेक्शन दिया है मनीष शर्मा ने और इसे प्रोड्यूस किया है आदित्य चोपड़ा ने और इसे यशराज फिल्म के बैनर तले बनाया गया है। tiger 3 bollywood की एक तगड़ी एक्शन फिल्म होने वाली है, जिसे 200 करोड़ के बजट पर बनाया जा रहा है, जिसमें सलमान खान काफी खतरनाक लेवल पर एक्शन करते हुए दिखाई देने वाले हैं। इसे 21 अप्रैल 2023 को हिंदी के अलावा तमिल और तेलुगु में रिलीज किया जाएगा। नंबर टू, Pathan. जी हाँ दोस्तों, Pathan एक स्पाई एक्शन थ्रिलर फिल्म है, जिसमें हमें ShahrukhKhan, दीपिका पादुकोण और John Abraham leading star cast में नजर आने वाले हैं और इसके अलावा सलमान खान का कैमियो भी देखने को मिलेगा। दोस्तों, इसके डायरेक्टर और राइटर हैं सिद्धार्थ आनंद, जो ऋतिक रोशन के साथ बैंग बैंग और वॉर जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्मों को डायरेक्शन दे चुके हैं और इसे प्रोड्यूस किया है आदित्य चोपड़ा ने और इसे यशराज फिल्म के बैनर तले बनाया गया है। Pathan फिल्म bollywood की एक बहुत ही तगड़ी और खतरनाक एक्शन फिल्म होने वाली है, जिसे 200 करोड़ के बजट पर बनाया जा रहा है और यह फिल्म ShahrukhKhan के कैरियर की one of the best film होने वाली है, जिसे 25 जनवरी 2023 को सिनेमा घरों में हिंदी के अलावा तमिल और तेलुगु में रिलीज किया जाएगा। नंबर वन, बड़े मियां छोटे मियां। जी हाँ दोस्तों, बड़े मियां छोटे मियां bollywood की एक मोस्ट अवेटेड एक्शन फिल्म है, जिसमें हमें bollywood के खिलाड़ी अक्षय कुमार और tiger shroff leading star cast में नजर आने वाले हैं। दोस्तों, इसके डायरेक्टर और राइटर हैं अली अब्बास जफर, जो इससे पहले गुंडे, सुल्तान और टाइगर जिंदा है जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्मों को डायरेक्शन दे चुके हैं और इसे प्रोड्यूस किया है बासु भगनानी और जैकी भगनानी ने और इसे पूजा एंटरटेनमेंट के बैनर तले बनाया गया है। बड़े मियां छोटे मियां bollywood की एक खतरनाक एक्शन फिल्म होने वाली है, जिसे 400 करोड़ के बजट पर बनाया जा रहा है, जिसमें bollywood के दो बड़े एक्शन स्टार एक्शन करते हुए दिखाई देने वाले हैं। अगर इसकी रिलीज डेट की बात करें तो इसे 22 दिसंबर 2023 को पैन इंडिया लेवल पर तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ और हिंदी पांच भाषाओं में रिलीज किया जाएगा। तो दोस्तों आप लोग इनमें से कौन सी फिल्म को लेकर सबसे ज्यादा एक्साइटेड हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और ऐसी आने वाली फिल्मों के बारे में जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि कोई वीडियो मिस ना कर पाएं। Thank you.